कारज सरे, मन चितव्या कारज सरे। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। परम श्रद्धेय, परम पूजनीय हमारे श्री कृष्ण प्रणामी निजानंद संप्रदाय के अंदर आज एक वर्ष होने को आया शायद जागनी अभियान चला के और कितना सुंदर कार्यक्रम समस्त विश्व ब्रह्मांड को दिखा रहे ऐसे हमारे श्री एच के आहूजा जी, हमारे मनीष भाई जी एवं आत्म संबंधी श्री राजीव महाराज के लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, आप समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राज श्यामा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। लाडले सुंदर साथ जी, आइए हम एक भजन के द्वारा अपने सतगुरु धाम धनी को रिझाते हुए फिर वाणी चर्चा प्रारंभ करेंगे। ठीक है सुंदर साथ जी, आप समस्त सुंदर साथ मेरे साथ मिलके गाना। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। मेरे सतगुरु प्यारे देखो एना दे नजारे, मेरे सतगुरु प्यारे देखो एना दे नजारे, नीए जिस उते, नीए जिस उते नजर करन के मेरा नाल झोलियां भरन, हो के मेरा नाल झोलियां भरन। मेरे सतगुरु प्यारे देखो एना दे नजारे, मेरे सतगुरु प्यारे देखो एना दे नजारे, नीए जिस उते, नीए जिस उते नजर करन के मेरा नाल झोलियां भरन, हो के मेरा नाल
झोलियां भरन।
और श्री प्राणनाथ प्यारे देखो एना दे नजारे, श्री प्राणनाथ प्यारे देखो एना दे नजारे, नीए जिस उते, नीए जिस उते नजर करन के मेरा नाल झोलियां भरन, हो के मेरा
नाल झोलियां भरन।
भेष है फकीरी पातशाह दे निशा, मेरे सिर जी साहिब प्यारे, मेरे सिर जी साहिब प्यारे। भेष है फकीर पातशाह दे शाह, मेरे सिर जी साहिब प्यारे, मेरे सिर जी साहिब प्यारे। मेहरबान कमा के दयावान कमा, मेरे साहिब सब तो न्यारे, मेरे साहिब सब तो न्यारे। ओ भागा वालियां नू, भागा वालियां नू मिलदे चरण के मेरा नाल झोलियां भरन, हो के मेरा नाल।
मेरा नाल झोलियाँ भरन।
ओ श्री प्राणनाथ प्यारे देखो एना दे नजारे, श्री प्राणनाथ प्यारे देखो एना दे नजारे।
देखो नजारे प्राणनाथ नजारे
नीए जिस उत्ते, नीए जिस उत्ते नजर करन के मेरा नाल झोलियाँ भरन, हो के मेरा
जय हो नाल नाल झोलियाँ भरन।
नूरी जहे मुखड़े दा रूप है अनूप, सोने मुखड़े ते झलकन लालियाँ, सोने मुखड़े झलकन लालियाँ।
ते
नूरी जहे मुखड़े रूप है अनूप, सोने मुखड़े ते झलकन लालियाँ, सोने मुखड़े ते
दा रूप झलकन लालियाँ।
नैना विच बदलियाँ मेरा दियाँ छाइयाँ, कोई डुबदियाँ किस्मत वालियाँ, कोई डुबदियाँ किस्मत वालियाँ। नीए सब उत्ते, नीए सब उत्ते करम करन के मेरा नाल झोली भरन, हो के मेरा नाल झोलियाँ भरन।
जय हो
नीए सब उत्ते, नीए सब उत्ते करम करन के मेरा नाल झोलियाँ भरन, हो के मेरा नाल।
जय हो लाल झोलियाँ भरन।
ओ मेरे सतगुरु प्यारे देखो एना दे नजारे, मेरे सतगुरु प्यारे देखो एना दे नजारे। नीए जिस उत्ते, नीए जिस उत्ते नजर करन के मेरा नाल झोलियाँ भरन, हो के मेरा नाल।
जय हो लाल झोलियाँ भरन।
ओ भागा वालियाँ नू, ओ भागा वालियाँ नू मिलदे चरण के मेरा नाल झोलियाँ भरन, हो के मेरा नाल झोलियाँ भरन। श्री प्राणनाथ प्यारे देखो एना दे नजारे, श्री प्राणनाथ प्यारे देखो एना दे नजारे। नीए जिस उत्ते, नीए जिस उत्ते नजर करन के मेरा नाल झोलियाँ भरन, हो के मेरा नाल झोलियाँ भरन। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। लाडले सुंदर साथ जी, आइए, कल हम चर्चा सुन रहे थे कि किस प्रकार से हमारे धाम के धनी वर्णन करके श्री इंद्रावती जी की आत्म हम समस्त सुंदर साथ को कितना भरोसा, कितना विश्वास, वो भी अडिग विश्वास, पक्का विश्वास दिलाते हुए कल मुझे एक चौपाई बड़ी प्यारी लग रही थी कि शिरजी साहिब जी कल कह रहे थे कि रास प्रकाश छोड़ो जिन खिन जो बीतक अपनी परवान जी। धाम के धनी आप अक्षरातीत निष्कलंक बुद्ध अवतार, जिनके अंदर साक्षात स्वरूप में श्री इंद्रावती जी की आत्म और श्री इंद्रावती जी की आत्म के अंदर साक्षात पार ब्रह्म अक्षरातीत धाम के धनी विराजमान, और वो श्री इंद्रावती जी की आत्म हमें संबोधन करते हुए फरमाती है कि लाडले सुंदर साथ जी, आप कभी भी रास और प्रकाश की लीला को छोड़ना मत। जो अभी तक अपनी परवान जी, क्योंकि ब्रिज मंडल के अंदर भी हम थे और रास के अंदर भी हम थे, ये श्रेष्ठ भी तक है हमारी सुंदर साथ की। हमें कभी भी ब्रिज और रास को छोड़ना नहीं है, क्योंकि ब्रिज और रास का जो प्यार था वो हमारे अंदर लबालब भरा हुआ था। और धनी जी कहते हैं कि लाडले सुंदर साथ जी, उसी प्यार को लेके चलना है। और फिर एक लाइन बड़ी प्यारी उन्होंने कही, जो अगला चरण वो इतना प्यारा जिसको देख के हृदय लबालब प्यार से भर गया। क्या कहती है श्री इंद्रावती जी, आप ध्यान से चरण को सुनना कि कितनी सपोर्ट कर रही हैं। सिंधी के ग्रंथ के अंदर तो श्री इंद्रावती जी श्री राजी महाराज से झगड़ा कर लेती हैं और वहां कहती हैं कि अगर धाम के धनी आप जज हो तो मैं आपकी एडवोकेट हूं, मैं आपकी वकील हूं और मैं सारी रूहों की तरफ से मैं ये वकालत करने के लिए आई हूं। कभी समय मिलेगा तो आपको जरूर सुनाएंगे कि सिंधी के अंदर श्री इंद्रावती जी ने अपने प्रीतम से अपनी रूहों के लिए कैसे झगड़ा किया। वही श्री इंद्रावती जी की आत्म यहाँ हमें कितनी सपोर्ट कर रही है, किस प्रकार से हमें कह रही हैं। ये चरण आप सुनो, आपको लगेगा कि क्या बात कही है श्री इंद्रावती जी ने। श्री इंद्रावती जी कहती हैं, ए छल तुमसे क्यों ना छूटे। श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती है, मैं जानती हूं कि ये छल रूपी माया आपसे छूट नहीं पा रही, आप छोड़ना चाहते हो। और सुंदर साथ जी, ये सत्य है, परम धाम से आई हुई हर आत्म बेहिसाब दुखी है, अपने मन के कारण, अपने स्वभाव के कारण, अपने चित्त और बुद्धि के कारण। क्योंकि जो आत्म चाहती है कि मैं रहनी पे चलूं, वो रहनी पे हम सुंदर साथ को ये माया चलने नहीं दे रही। क्योंकि सुंदर साथ जी इस खेल के अंदर आके हमारे अंदर इतने विकार भर गए, काम, क्रोध, मोह, लोभ, अहंकार, हम विकारों से ओत प्रोत हो गए। सुंदर साथ जी इस खेल के अंदर आने के बाद हर परम धाम की आत्म चाहती है कि मैं ऐसी सुहागिन बन के और अपने प्रीतम से इश्क लाड प्यार लेके मिलूं।
लेकिन जो वो प्यार चाहती है वो प्यार अंदर से प्रकट नहीं हो पा रहा और माया छूट नहीं पा रही। लाडले सुंदर साथ जी, श्री इंद्रावती जी ने अपनी ही वाणी के अंदर फरमाया, ए छल तुमसे क्यों ना छूटे। मैं जानती हूं कि ये छल आपसे कैसे छूटे, है ना, और आप छोड़ना चाहती हो पर आपसे ये छल रूपी माया छूट नहीं पा रही, क्योंकि वो सब जानती हैं। तन की जाने, मन की जाने, दिल की जाने चोरी, उस साहिब से क्या छिपा है जिसके हाथ में अपनी डोरी। वो सब कुछ जानती हैं और वो हमें कह रही हैं कि लाडले सुंदर साथ जी, मैं जानती हूं कि आपसे ये माया नहीं छूट पा रही। फिर उन्होंने एक इतनी सुंदर चरण, चौथे चरण के अंदर तो उन्होंने श्री इंद्रावती जी ने कमाल ही कर दिया। चौथे चरण के अंदर कह दिया, पर मैं ना छोड़ूं तुम्हें निर्वाण जी। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। श्री इंद्रावती जी ने घोषणा कर दी कि ए लाडली आत्माओं, मुझे पता है ये माया आपसे छूट नहीं पा रही और माया आपको छोड़ नहीं रही, आप माया के अंदर आके लिप्त हो गए हो। बंदर होता है ना सुंदर साथ जी, बंदर, उसको शिकारी जब फंसाना चाहता है ना तो वो एक मटकी के अंदर चने डाल के रख देता है और बंदर क्या करता है, अपने हाथ उस मटकी के अंदर डालता है और मुट्ठी के अंदर चने भर लेता है। अब इतनी देर में वो शिकारी पकड़ने वाला आ जाता है। अगर वो भागना चाहे तो चने छोड़ दे तो वो भाग सकता है, पर होता क्या है, वो जो बंदर होता है वो चने नहीं छोड़ता और वो पकड़ा जाता है, है ना सुंदर साथ जी। हमने भी संसार के अंदर आके इस माया को पकड़ लिया। हम भागना चाहते हैं पर माया को छोड़ना नहीं चाहते, चने छोड़ना नहीं चाहते, इसलिए भाग के परम धाम हम जा नहीं पा रहे। लेकिन हमारी श्री इंद्रावती जी की आत्म हमारे साथ है और वो भी ब्रह्म आत्माओं का हाल जानती हैं, क्योंकि वो भी इस ब्रह्मांड के अंदर आई हैं। उन्होंने भी इस खेल को देखा है, उन्होंने भी देखा है कि प्रीतम को पाना खेल के अंदर कितना मुश्किल है। चाहे श्री सुंदरबाई जी हो, चाहे श्री इंद्रावती जी हो, उनके साथ ये सब कुछ बीता है, तो वो जानती हैं कि मेरी ब्रह्मात्माएं इस खेल के अंदर आई हैं और वो खेल को छोड़ के धनी के चरणों में आना चाहती हैं, पर ये माया जो है ना, ये छोड़ती नहीं है। तो श्री इंद्रावती जी ने इतनी प्यारी बात कह दी, ए छल तुमसे क्यों ना छूटे, पर मैं ना छोड़ूं तुम्हें निर्वाण जी। कहते तुमसे ये छल नहीं छूट रहा, तुमसे ये माया नहीं छूटती, छूट रही। पर लाडले सुंदर साथ जी, एक बात याद रखो, पर मैं ना छोड़ू तुम्हें निर्वाण जी। मैं निश्चित करके कह रही हूं, मैं श्री इंद्रावती की आत्म कभी भी आपको माया के अंदर अकेला नहीं छोड़ूंगी, मैं आपके अंग संग रहूंगी। क्योंकि पीयू जगाई मोए एकली, मैं जगाऊं बांधे जुथ, है ना। वो श्री इंद्रावती जी की आत्म कितना प्यार कर रही है खेल के अंदर आके हम समझ सुंदर साथ से। लाडले सुंदर साथ जी, धनी जी के प्यार को देखिए, उनके लाड को देखिए। कौन कहेगा दुनिया के अंदर ये बात कि आप माया को छोड़ना नहीं चाहते। कोई और हो तो वो कहते भाई आप तो माया को छोड़ना नहीं चाहते तो मैं क्या करूं, है ना, आप माया ही नहीं छोड़ना चाहते। लेकिन हमारी श्री इंद्रावती जी की आत्म कह रही है कि आपसे माया नहीं छूट रही, कोई बात नहीं, पर मैं ना छोड़ूं तुम्हें निर्वाण जी। मैं निश्चित करके कह रही हूं, मैं इस माया के अंदर आपका साथ, आपका हाथ कभी भी नहीं छोड़ूंगी। जो कोई लूला पांगला साथ श्री इंद्रावती ना छोड़ ही पकड़ पहुंचावे पीयू के पास। ये संकल्प लिए हैं हमारी श्री इंद्रावती जी की आत्म ने। ये इतने बड़े बड़े प्रॉमिस, बड़े बड़े वादे हमारे श्री इंद्रावती जी हम ब्रह्मात्माओं के साथ कर रही हैं कि ए लाडले सुंदर साथ जी, घबराने की कोई बात नहीं है, मैं आपका साथ कभी भी नहीं छोड़ूंगी। अब श्री कहे श्री इंद्रावती वचन पीयू के, जिन दिखाया धाम वतन जी। कल हम यही चौपाई कर रहे थे। श्री इंद्रावती जी कहती हैं, इस ब्रह्मवाणी के वचनों ने, इस तारतम वाणी ने ही हमें परम धाम दिखाया है। अब कोटक छल करे जो माया, माया करोड़ों छल भी कर ले तो भी ना छूटे धनी के चरण जी। कहते सुंदर साथ जी, ये माया कितना भी छल करे हमारे साथ, तब भी अब हम धनी के चरणों को कभी नहीं छोड़ेंगे। सुंदर साथ जी हमारे साथ हमारी परम धाम की सरदार सखी श्री इंद्रावती जी हमारे अंग संग हैं, तो भला इस माया के अंदर हमें छोड़ के वो कैसे जाएंगे? क्योंकि उन्होंने कहा, पोड़े भेले जागसी भेले, खेल देखा सबों एक, बाता भी करसी विध विध की विसेक। हमने, हम आए भी इकट्ठे ही हैं, पोड़े भेले, हम परम धाम से इकट्ठे।
हमारे ऊपर फरामोशी का पर्दा धनी ने डाला और जागसी भेले श्री इंद्रावती जी कहती, मैं आपको छोड़ के नहीं जाऊँगी। आज 400 साल से श्री इंद्रावती जी की आत्म श्री गुम्मट जी के अंदर, श्री पाँच पद्मावतीपुरी धाम के अंदर हम सबका इंतज़ार कर रही हैं कि जब तक सारा सुंदर साथ जग नहीं जाता, तब तक मैं तुम्हें छोड़ूँगी नहीं, छोड़ के नहीं जाऊँगी, है ना? तुम सबको लेके जाऊँगी। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। भजन की एक लाइन में कहते हैं, छोटी सी एक भूल से हम आ गए परदेश में, छोटी सी एक भूल से हम आ गए परदेश में, संग में आप आए हो, संग में है आप आए, छाई खुशियाँ, हम रूहें हैं दुल्हनिया, अपने पिया की हम रूहें हैं दुल्हनिया, हर पल है साथ रहते गोपनिया, हम रूहें हैं दुल्हनी।
हम आ गए परदेश में। आप आए हो। रूहें हैं दुल्हनिया हम रूहें हैं दुल्हनिया। हम रूहें हैं दुल्हनिया।
बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। मैं श्री एच के आहूजा जी की और मनीष भाई की बहुत बहुत आभारी हूँ जो आप मुझे ये सेवा का मौका दे रहे हो। प्रणाम जी,
सुंदर श्री प्रकाश ग्रंथ की चौपाइयों की व्याख्या, वाणी चर्चा, श्री इंद्रावती ना छोड़े हाथ पकड़ पहुंचावे। इतना सुंदर प्रवचन आपने किया, हृदय में उतर गया। परमहंस जवाहरदास महाराज की आप पर असीम कृपा, हमें भी उनकी असीम कृपा मिली और आप वो कृपा प्रसाद परमहंस जवाहरदास महाराज ने जो गुट्टी आपको पिलाई, जो आपको अमृत पान कराया, उस अमृत पान की कुछ बूंदें आप प्रतिदिन बांट रही हैं। कोटि कोटि साधुवाद आपका, कोटि कोटि धन्यवाद है। और ये आप भजनों के दौर में बोरीवली मुंबई से परम सम्मानीय बहन सरला शर्मा तैयार हैं, प्रतिदिन सेवा करेंगे।
प्रणाम जी। करते बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। लाडले सुंदर साथ जी, महान बुद्धि के सागर आप महामती स्वामी श्री प्राणनाथ जी, प्रकाश हिंदी के चौथे प्रकरण की आप पहली चौपाई सुनोगे तो बड़ा आनंद आएगा, जिसका प्रकरण का नाम है लीला को प्रकाश होना, आत्मा को प्रकाश उपजो। ना कछु मन में, ना कछु चित्त में, ना कछु मेरे हृदय एती मत।
देखिए लाडले सुंदर साथ जी, आप महामती श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं कि ए लाडले सुंदर साथ जी, इस ब्रह्म ज्ञान की तरफ जब मैं देखती हूँ, इस तारतम सागर की तरफ देखती हूँ, जब अथा ये ब्रह्म ज्ञान जब मेरे सामने है तो मैं देखती हूँ, इसको देख के मेरे मन में आया कि ना कछु मन में ना कछु चित्त में, ये ऐसा ब्रह्म ज्ञान तो ना मेरे मन के अंदर था, ना मेरे चित्त के अंदर था, ना कछु मेरे हृदय एती मत। अरे ऐसा तारतम सागर, ऐसा ब्रह्म ज्ञान मेरे तो हृदय के अंदर मैं सोच भी नहीं सकती ऐसे ब्रह्म ज्ञान के बारे में, है ना। एक वचन सीधा कहा न जाए, ए तो आयो जैसे पूर दरियाए। कहते एक वचन, इस ब्रह्म ज्ञान की मैं क्या बात करूं कि एक वचन बोलना भी कितना मुश्किल। लेकिन श्री राजी महाराज की लीला को देखिए, श्री राजी महाराज के इस इलम का सागर, मधु सागर मेरे हृदय के अंदर अनंत क्रीड़ा करने लगा। एक समुंदर की तरह श्री इंद्रावती जी कहती हैं, ये समुंदर मेरे अंदर लहराने लगा और अथाह सागर मेरे हृदय के अंदर उमड़ घुमड़ के आ गया। एक वचन सीधा कहा ना जाए, ये तो आयो जैसे पूर दरियाए। दरिया मीन्स होता है समुंदर। कहते एक शब्द मैं सोच भी नहीं सकती इस तारतम सागर के बारे में, इस ब्रह्म वाणी के बारे में। और ना ही मेरे कोई मन के अंदर था, ना चित्त के अंदर था कि ये ब्रह्म वाणी, ये वाणी चर्चा, है ना, इस प्रकार का ज्ञान का मैं कथन करूं, ऐसी कोई बात ही नहीं थी मेरे हृदय के अंदर। लेकिन ये तो धाम धनी की लीला को देखिए कि धाम धनी ने ऐसी लीला की कि मेरे हृदय में से समुंदर की तरह ये उमड़ घुमड़ के ये सागर ब्रह्मवाणी का लहराने लगा। तभी श्री इंद्रावती जी ने कहा, ए मेहर मुझ पर क्यों भई, है ना, ए थी दिल में शक, मैं जानी मौज महबूब की, वो देत आप माफक। ए मेहर मुझ पर क्यों भई। श्री इंद्रावती जी ने कहा, ये इतनी बड़ी कृपा मेरे पर कैसे कर दी। ए थी दिल में शक, मेरे दिल में शंका उत्पन्न हुई, पर मैंने कहा ए जानी मौज महबूब की। श्री इंद्रावती जी कहती हैं, ये तो महबूब की मौज है, वो देत आप माफक, वो अपने समान किसी को बना लें, अपने जैसा किसी को दे दें और अपने जैसा बना लें, तो ये धनी की कृपा है।
श्री सुंदर बाई धनी धाम दुल्हन। लाडले सुंदर साथ जी, श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमाती हैं कि जो सुंदर बाई जी है ना, हमारी श्यामा जी महारानी है ना, वो हमारे धाम धनी की जो दुल्हन है, श्री इंद्रावती पर दया पूरण। कहते ऐसी श्री सुंदरबाई, ऐसी श्री श्यामा जी महारानी ने मुझ इंद्रावती के ऊपर पूर्ण दया कर रखी है, पूर्ण कृपा कर रखी है। हृदय बैठ कहे वचन ए, वो श्यामा जी महारानी, ए रसना श्यामा जी की पिलावे रस रब का। वही श्यामा जी महारानी ने ऐसी कृपा करी, हृदय बैठ कहे वचन ए, ये सारे वचन जुगल स्वरूप मेरे हृदय में विराजमान हैं और ये श्री श्यामा जी महारानी जी की रसना ये रस पिला रही है। तो कहते हैं हृदय बैठ कहे वचन ए, कारण साथ किए सने। वो सुंदर बाई जी, वो श्यामा जी महारानी अपने सुंदर साथ के साथ इतना स्नेह करती हैं, इतना प्यार करती हैं और उस प्यार के अंदर बद के ये सारे के सारे जितने वचन हैं ये सुंदर साथ को जगाने के लिए वो स्वयं कह रही हैं। वचन एक कहते इन पर। श्री इंद्रावती जी फरमाती हैं कि लाडले सुंदर साथ जी, मेरे सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज एक वचन कहा करते थे, हमेशा ही एक बात किया करते थे और वो बात करते ही रहते थे। हम घरों जाए के लेसी खबर। क्या बात करते थे सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज? सदगुरु देवचंद्र जी महाराज क्या करते थे कि ए श्री इंद्रावती की आत्म, मैं परम धाम जाके भी आपकी सुध लूंगा। तो श्री इंद्रावती जी सोचती थी कि कैसे परम धाम जाके हमारी सुध लेंगे, क्योंकि सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी को पता था कि मेरा परम धाम तो श्री इंद्रावती जी का हृदय ही है और मुझे ये तन छोड़ने के बाद श्री इंद्रावती जी के हृदय के अंदर साक्षात विराजमान होना है और दूसरे जामे के अंदर आके हक की सूरत बन के, है ना, तो मुझे जागनी का काम करना है। तो वो इशारों ही इशारों में कहते थे कि वचन एक कहते इन पर, हम घरों जाए के लेसी खबर। ये एक बात कहते थे कि श्री इंद्रावती की आत्म, मैं खेल से चला भी गया ना, मैं परम धाम के अंदर भी चला गया ना, तो परम धाम जाने के बाद भी मैं आपकी सुध लूंगा। लाडले सुंदर साथ जी, सारे शास्त्र कहते हैं कि जो सच्चे सदगुरु होते हैं, जो पूर्ण सदगुरु होते हैं, जिनके अंदर पार ब्रह्म अक्षरातीत विराजमान होते हैं, वो सदगुरु अपनी आत्माओं को जगाए बिना छोड़ के कभी भी परम धाम के अंदर नहीं जाते। वो कहाँ जाते हैं?
जैसे सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज साक्षात स्वरूप में श्री इंद्रावती जी के हृदय के अंदर आके विराजमान होके ये जागनी का काम कर रहे हैं। उसी बात को श्री इंद्रावती जी हमें बात बता रही हैं कि अदृष्ट होके कहे वचन, साथ जी दृढ़ कर लीजो मन। कहते हैं वो अदृष्ट हो गए, हमारी दृष्टि में नजर नहीं आ रहे थे। कहाँ विराजमान हो गए? क्योंकि श्री इंद्रावती जी के हृदय में विराजमान हो गए, बाहर से दिखाई नहीं दे रहे थे, उनके अंतस्करण के अंदर बैठ गए। साथ जी दृढ़ कर लीजो मन। श्री इंद्रावती जी कहती हैं, सुंदर साथ जी विश्वास करो, वही सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज मेरे हृदय के अंदर साक्षात स्वरूप में विराजमान होके ये वचन कह रहे हैं। ये सुंदर साथ की जागनी वो ही कर रहे हैं, कोई दूसरा नहीं कर रहा, क्योंकि धाम धनी के बिना हमें कौन जगाएगा सुंदर साथ जी। हमें जगाने के लिए कौन आए? स्वयं धाम दुल्हा स्वामी श्री प्राणनाथ जी। भजन की लाइन में कहते हैं, हमें को जगाने आए श्री प्राणनाथ, हमें को जगाने आए श्री प्राणनाथ, हरी जागोरी रूह अब हुई पर भात, अरी जागोरी रूह अब हुई पर भात, हमें को जगाने आए श्री प्राणनाथ, हमें को जगाने आए श्री प्राणनाथ, अरे जागोरी रूह अब हुई पर भात, अरे जागोरी रूह अब हुई पर भात। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। तो लाडले सुंदर साथ जी, श्री इंद्रावती जी की आत्म हमें विश्वास दिला रही हैं कि अदृष्ट होए के कहे वचन, साथ जी दृढ़ कर लीजो मन। ये अदृश्य हो गए, मेरे हृदय में विराजमान हो गए, और मेरे हृदय में विराजमान वो सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज, जिनके अंदर साक्षात राज श्यामा जी जुगल जोड़ी विराजमान है, वो ही मेरे हृदय में आके विराजमान होके ये वचन कह रही हैं, साथ जी दृढ़ कर लीजो मन, इन वचनों को विश्वास के साथ आप ग्रहण कीजिए। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। आइए लाडले सुंदर साथ जी, हम समस्त सुंदर साथ चौपाई दोहराते हैं। साथ जी दृढ़ कर लीजो मन, वचन एक कहते इन पर हम घरों जाए के लेसी खबर। अदृष्ट होए के कहे वचन साथ जी, दृढ़ कर लीजो मन। साथ जी, दृढ़ कर लीजो मन। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। समस्त सुंदर साथ को आज लोहड़ी की, मकर संक्रांति की बहुत बहुत बधाई हो। लाडले सुंदर साथ जी, आप समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राजश्यामा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। आज श्री गंगानगर मंदिर के अंदर तेरह से सत्रह तक पांच अखंड पारायण रखे गए हैं। पंच दिवसीय बड़े आनंद के साथ पारायण चल रही हैं और सदगुरु महाराज श्री जवाहरदास जी ने हुक्म किया है कि एक महीने के अंदर दो बार पंद्रह पंद्रह दिन बाद आप पांच पांच अखंड पारायण पंच दिवसीय करो। तो लाडले सुंदर साथ जी, आज सारा दिन मंदिर के अंदर भी खूब आनंद आया और अब आपके साथ खूब आनंद आया और ये आनंद की बारिश हमारे धामधनी सदा सर्वदा करते रहें। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। प्रणाम जी।